नेक्स्ट हम करने जारे एक्जेम्पल थर्ड स्टेटमेंट है इफ दा ग्रेटेस्ट पॉसिबल रेजल्टेंट अफ टू फोर्से पी एंड क्यों इस एंड टाइम दा एंगल ही हमने शो करना है क्या गिवन है कि ग्रेटेस्ट पॉसिबल रेजल्टेंट अफ टू फोर्से इस एंड टाइम्पल रेजल्टेंट अगर हमें ग्रेटेस्ट का हुए तो इन दोनों को प्लस करना है तो ग्रेटेस्ट रेजल्टेंट मतलब इन दोनों को प्लस करना है और लीस्ट का हूँए लीस्ट रेजल्टेंट मतलब दो फोर्से को फोर्से को माइनस करना है तो greatest resultant of two forces, greatest resultant कितना था, P plus क्यों, वो क्या हुआ is, is का मतलब is equal to n times, is equal to n times है, किसी है least, least का मतलब P minus क्यों, least resultant होता है P minus क्यों, ठीक है, तो हमने show करने angle, यह हमने angle शो करने है, और given है कि when the resultant is half their sum, resultant जो है, उन दोनों का sum का half है, यानि P और क्यों का plus करो, और उसका half करो, अब हम यहां से इसको solve करते है, n को अंदर multiply के n P minus n क्यों, अब यहां से P कोमन निकाल दिया, जब P कोमन निकलेगा, अंदर क्या रह जएगा, यहां P plus का, उदर या क्या हो जएगा, minus का, तो n minus 1 रह जएगा, is equal to, और यहां पर minus n क्यों, इदर आ के क्या हो जएगा, plus का हो n क्यों, और क्यों कोमन निकालोगे, तो n plus 1 रह जएगा, यहां से P की value निकाल दिया, n minus 1 इदर multiply हो रहा है, उदर या के divide में चला जएगा, यह P की value आगी, अब R certain, वो हमें statement में का हुआ है, कि half of their sum, यहां पर जो आना है, of their sum, उनका half भी करना है, यहां हाफ of their sum, यह में का हुआ है, अब हाफ वैसी, P की value हमने उपर निकाल दिया, यह में पूट कर दिया, यहां पर जो आना है, of their sum, P and क्यों, बड़ा आना है, यहां पर capital क्यों आना है, चीक है, तो क्यों पूट कर दिया, अब यहां पर हमने, क्यों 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 क्य गया, n प्लस n कितना हो गया, 2n, और 2 से 2 भी कट हो गया, अकेला उपर n बचेगा, नीचे n माइनस 1 इंटू क्यों, यह आजेगा, अब हम रिजल्टन का फॉर्मला लगाएंगे, लेट अलफा भी दे अंगल बट्वीन पी और क्यों, पी और क्यों के बीच में हमने अंगल अ प्लस क्यों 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 क यहांसे q square common निकाल दिना है सभी में से अंदर की रहा जाएगा देखो n plus 1 upon n minus 1 का whole square plus । है क्योग स्क्राओं निकाल दिना वार रहा जाएगा और यह q in टू-q q square common निकाल दिना अंदर के रहा जाएगा 2 into n plus 1 upon n minus 1 into cos alpha यह q square से q square कटो गया क्या बचेगा n upon n-1 का whole square is equal to यहाँ पर हमने lc में लिया n-1 का whole square क्योंकि इसको जब हम square लगला करेंगे n-1 की square नीचे के आजएगा n-1 का whole square बड़ी power वाला lc में लेते हैं तो n-1 whole square lc में लेंगे तो lc में उपर के राजएगा n-1 का whole square प्लस यहाँ नीचे 1 है तो n-1 whole square को 1 से multiply करेंगे यहाँ पर एक ताम है n-1 की टोटल हमारे पास 2 power की यहाँ एक power है एक नहीं है तो जो एक नहीं है वो उपर multiply करेंगे 2 into n-1 n-1 यहनिकि एक power जो n-1 की यह वाली 1 power जो है n-1 उपर numerator से multiply करेंगे साथ में cos alpha यह उपर क्या n-1 square लग लग कर दी upon n-1 का whole square अब इसका square खोन ले है a plus b का whole square क्या आजएगा n square plus 1 plus 2n इसमें a minus b का whole square n square plus 1 minus 2n plus यहाँ formula लगा दिया a plus b a minus b किसके को लोता है a square minus b square into cos alpha नीचे n minus 1 का whole square यह कट हो गया अब क्या बचेगा n square is equal to देखो n square plus n square 2n square plus 2n से 2n cut हो गया 1 plus 1 2 plus 7 में 2 into n square minus 1 into cos alpha छीक है अब देखो यह n square यह 2n square इदर है कि क्या आजएगा minus n square हो जएगा n square minus 2n square is equal to minus n square और is equal to 2 plus 2n square minus 1 into cos alpha यहासे देखो 2n square minus 1 into cos alpha is equal to यह plus 2 है उदर है कि minus का 2 और साथ में मैंने minus भी कॉमन निकाल देए अंदर के राजएगा n square plus ते यहासे मैंने cos alpha की value निकालनी है cos alpha कितना आजएगा minus of n square plus 2 minus कॉमन निकाला हो आउपर निके 2 into n square minus 1 alpha कितना आजएगा cos inverse minus n square plus 2 upon 2 into n square minus 1 यहासे रागा यही हमने प्रूफ करना था देखो क्या प्रूफ करना था cos alpha minus of n square plus 2 upon निके 2 n square minus 1 यह हमने प्रूफ करना था यह प्रूफ हो गया यह व्ला अब फॉमुले टिक कर ले ना जो जो मैंने आपको करवाई है एक तो मैंने रिजल्टेंट का फॉमुला बताया है अंडूटो p square plus q square plus 2p के हो cos alpha एक आपने tan theta या theta का दोनों सेम ही है फॉमुला यह करना लर्ण q sin alpha upon p plus q cos alpha एक आपने sin theta और cos theta का करना है sin theta क्या होगा q sin alpha क्योंकि यह tan होता है ना p upon b perpendicular upon base तो sin theta होता है p by h तो p तो वही रहना है क्यों sin alpha नीचे resultant आएगा h ऐसी cos theta होता है b by h b a होगा p plus q cos alpha upon resultant यह formula आपने लर्ण करने है next example resultant of forces p and q is at right angles to p two forces गिवन है कौन सी गिवन है p and q और जो resultant है वो right angle है किस point पे right angle है p point पे right angle है ठीक है तो हम इसका formula लगाएंगे right angle में यह formula cos का यूज करेंगे जो अभी मैंने बताया है cos right angle means 90 degree तो alpha की जगा 90 degree क्या formula था p plus q cos alpha by r जो अभी मैंने formula टिक करवाई है ठीक है तो p and q forces है तो p क्यो ही यहाँ यूज करना है cos alpha by r और यहाँ पर देखो यहाँ पर जो यह cos theta है यहनि कि जो p and q f is at right angles to p resultant जो हैगा p और q का वो किस right angle है p p है ठीक है तो यहाँ theta की जगा हम 90 degree put करेंगे right angle और cos 90 कितना होता है 0 p plus क्यो cos alpha by r cross multiply किया यहाँ से p plus क्यो cos alpha 0 आ गया और यहाँ से cos alpha की value क्या आजेगी minus p upon q second line में हमें two forces कहिए है p dash और q dash acting at same angle is right angle to q dash अब यह right angle किस point पर का हुआ है q dash पे अब यह चीज का धियान रखना कि अब क्यों ड़ाश पे जब राइट एंगल का हो तो 90 degree वैसी यूज करेंगे बद फोर्मला में चेंज आ जाएगा क्योंकि जहां पर हम right angle केते हैं उसको हम पहले लिखते हैं पहले इसका है पर हम पक्यों किस पे किस पे का था पे पे तो पो पे को पे और श्यूंकि ऑड़ किस प्लीच पे hate कि कयो ब्लस 양ी कौस अलफा पॉन रह्र हाश है ठीक है इसका रह्रट हर्ट क्रोस्ते से कोश एड़ दाश कोकर भी होनकि कि नहीं एपी देश यह फरस्टी क्योशन आगी इन दोनों को सॉल्व करते हैं यह भी कोसल फैंगे क्योरicaçãoस खॉल करते हैं स्युegt कि बसक्ति उसा अधर यहां कर देंगे झाल